Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
दर्शन हुए, ये हमारा मतलब बड़ा सौभाग्य की बात है। और ललितपुर जनपद पूरा कौमी एकता और सांप्रदायिक सद्भाव की पहले ही मिसाल कायम करता रहा है। आज उसमें एक मील का पत्थर और साबित हो गया कि जो विवाद कल विवाद का रूप था, आज कहीं कोई विवाद नहीं है। दोनों पक्ष एक ही बात कह रहे हैं और वो कह रहे हैं कि जो आ, समाज और जनहित में है वही काम करेंगे। और जो शादी का, बच्चियों की शादी का जो प्रोग्राम था उसमें सभी लोग मिलजुल करके शादी को बढ़िया अच्छी तरीके से, शांतिपूर्ण ढंग से, बढ़िया भव्य तरीके से शादी संपन्न कराएँगे।
हम लोगों को ये जानकारी मिली थी कि जिलाधिकारी महोदय प्रथम बार मज़ार पर मत्था टेकने के लिए आ रहे हैं। उसी संदर्भ में हम लोग सब उनके स्वागत के लिए यहाँ एकत्रित हुए हैं और उस कमेटी ने बहुत ही उत्साह के साथ जिलाधिकारी महोदय का यहाँ पर स्वागत किया है और हमें उनसे उम्मीद है कि वो इस जनपद को नई ऊंचाइयों तक ले जाएँगे। यहाँ पर 22 और 23 तारीख को एक मजहबी कार्यक्रम था मस्तूरात का और 23 तारीख को एक कार्यक्रम शादियों का था। चूँकि जिलाधिकारी महोदय इस जनपद के सर्वे सर्वा हैं, उनकी मंशा ये थी कि दोनों कार्यक्रम संपन्न हों, तो हम लोगों ने एक सुझाव जिलाधिकारी महोदय के समक्ष रखा है कि हम अपना प्रोग्राम को विड्रॉ कर रहे हैं और जिस तरह एसडीएम साहब ने ये परंपरा शादी की यहाँ अनुमति दी है, वो हम लोगों को आपत्ति है उस पर, चूँकि कभी भी जिला प्रशासन के ज़रिए इस प्रांगण की परमिशन नहीं दी गई है। इस इस प्रांगण की परमिशन के लिए यदि पूर्व में प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और राष्ट्रीय नेता आए हैं, हमेशा प्रशासन ने उसमें हमसे संस्तुति मांगी है। जब हमने संस्तुति दी है तभी परमिशन दी गई है। यदि हमारी संस्तुति को दरकिनार करके परमिशन दी जाती है तो ये हम लोगों के लिए आपत्तिजनक है। सम्माननीय हाई कोर्ट द्वारा उस कमेटी को स्टे प्रदान किया गया था और बड़ा स्पीकिंग ऑर्डर है, उसमें लिखा था कि till next date, next date जो थी उस डेट पर हमारे जो एडवोकेट थे वो बीमार थे। उस वजह से उन्होंने एक एप्लीकेशन दी कि हम बीमार हैं, इलनेस की वजह से उसमें ड्यू कोर्स में फाइल डली हुई है। हमारा स्टे आज भी बरकरार है। चूँकि आप किसी भी लीगल व्यक्ति से पूछ लें, जब तक कोर्ट स्टे समाप्त नहीं करता है तब तक स्टे समाप्त होता नहीं है। हम एक एप्लीकेशन, टेक्निकल बात है, हम एक कोर्ट के सम्मुख एक प्रार्थना पत्र देंगे कि हमारा जो स्टे था वो इस स्थिति तक था और अब उसको अगले, अगली तिथि तक बढ़ा दिया जाए तो वो हमें पूरी उम्मीद है कि माननीय कोर्ट हमको ग्रांट कर देगा। तो स्टे आज की तारीख में यदि कोई कहता है कि स्टे समाप्त हो गया है तो वो हमें लिख कर दे दे, जिला प्रशासन अगर ये कहता है तो वो लिख कर दे दे। हम ये मानते हैं कि हमारा स्टे आज भी बरकरार है।